करने वाले हैं बच्चों के अधिकार के बारे में। भाई राइट्स ऑफ जो है children's क्या क्या होते हैं, rights of children. बात करें अपन rights of children की, rights of of children, children's यानी कि बच्चों के क्या क्या अधिकार हैं। ठीक है, हम बात करें किसके, rights of children की, तो बच्चों के कौन कौन से अधिकार है। ठीक है, तो भाई बच्चों के क्या क्या अधिकार है, देखो सबसे पहले तो इसकी बात कर लेते हैं कि ये इसकी शुरुआत क्यों हुई, कि भाई बच्चों के अधिकार के बारे में बात करना क्यों स्टार्ट किया गया। तो इसके पीछे का जो रीजन है मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर क्या हुआ कि जब आ, पहला विश्व युद्ध हुआ, द्वितीय विश्व युद्ध हुआ, तो द्वितीय विश्व युद्ध के समय में क्या हुआ कि बहुत सारे बच्चे क्या हो गए, जब उनके माता पिता मर गए या उसके जो उनके माता पिता जो है क्या मर गए, किसमें, विश्व युद्ध में। तो विश्व युद्ध के दौरान, द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान जब माता पिता मर गए तो वो बिल्कुल अनाथ हो गए, उनकी देखने देखभाल करने वाला कोई भी नहीं था। तो इसीलिए यूनाइटेड नेशन ने, यूनाइटेड नेशन आ, मतलब जो जिनेवा के अंदर यूनाइटेड नेशन के अंदर एक बिल पारित किया गया और उस बिल में ये ये किया गया कि बच्चों को एक अधिकार दिया जाए, उनको अधिकार दिया जाए, उन्हें जीने का अधिकार दिया जाए, उन्हें right to education का अधिकार दिया जाए, उन्हें जो है आ, मतलब कहने का मतलब जो है उनको स्पेशल आवश्यकताओं के लिए, बच्चों को आवश्यकता पूरी करने के लिए उनको एक अधिकार दिया जाए। ठीक है, जो द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान ये सारी चीजें ये पास की गई और एक ये अधिकार के अंदर जो बदल दिया गया, इसे कहते हैं अपन rights of children. India के संविधान के अंदर अलग राइट्स हैं, मतलब मैक्सिमम राइट्स उनसे ही मिलते हुए हैं, लेकिन हम पहले बात करेंगे टॉप टेन राइट्स, यानी कि जो आ, जो कि 20 नवंबर 1959 के अंदर जो जिनको पारित किया गया था, बच्चों के 20 अधिकार, मतलब बच्चों के 10 अधिकार, जो कि बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जो कि अक्सर एग्जाम के अंदर पूछे भी जाते हैं इनमें से। ठीक है, तो चलते अपन लिख लेते हैं, आज थ्योरी वाला टॉपिक है। हाँ टॉप टेन, हाँ बिल्कुल। चलो हम बात करेंगे rights of children की। तो rights of children की बात करें अपन, तो जो अधिकार दिए गए बच्चों को, कब दिए गए भाई? देखो ये जो राइट्स दिए गए कब दिए गए, ये ये दिए गए है ना 20 नवंबर। इन जो राइट्स को कब किया गया, बच्चों के अधिकार, अधिकारों की बात करें है ना, राइट्स को को 20 नवंबर नवंबर 1959 में, किसमें, हाँ 1959 में डिक्लेयर किया गया।
कब डिक्लेयर किया गया? 1959 में इनको डिक्लेयर किया गया, ठीक है। चलो अब ये राइट्स कौन कौन से भाई, अब आपको अगर बात करें अपन बच्चों को स्पेशल आवश्यकता पूरी करने के लिए अधिकार, स्पेशल उनकी जो भी स्पेशल नीड है उसको पूरा करने का उनका एक अधिकार है। जो भी बच्चे हैं उनको इसके टेन राइट्स हैं। मैं आपको पहला राइट बताता हूं, बच्चों को उनकी आवश्यकता पूरी करने का अधिकार। जैसे मान लो उनकी कोई भी स्पेशल आवश्यकता है तो उसको पूरी करने का उनका अधिकार है। जैसे कि मान लो उनको, जैसे कि स्पेशल आवश्यकता का मतलब समझ में आ रहा है, जैसे मान लो जैसे बच्चों को खेलने के लिए उनको बल्ला चाहिए, है ना, बैट चाहिए, ठीक है, तो आपको लाके देना है, ऐसा नहीं कि उनको नहीं लाके देना, ये उनका एक अधिकार है एक तरह से, बच्चों को स्पेशल आवश्यकता पूरी करने का अधिकार। हाँ, फैमिली प्ले, वॉयलेंस, स्टडी, हाँ बिल्कुल, ठीक है। तो यहाँ पर कहने का मतलब, यहाँ पर बात करें अपन, पहला राइट लिख लीजिए, पहला राइट है क्या है, राइट्स जो है बच्चों को स्पेशल आवश्यकता पूरी करने का अधिकार, मतलब जो है स्पेशल डिमांड्स होती है उनको क्या है, है ना, यहाँ पर यहाँ पर लिख लेते हैं अपन, बच्चों को, को स्पेशल आवश्यकता, पहला वाला राइट है ये, यानी कि डिमांड, ठीक है, पूरी करने के लिए, है ना। देखो ये जो राइट्स क्यों दिए गए, पहले तो इसकी बात कर लें, ये जो ये पहला वाला राइट नहीं है, ये, ये क्यों दिए गए, बच्चों की स्पेशल डिमांड को पूरी करने के लिए। देखो ये जो डिमांड दिए गए क्यों दिए गए, हाँ गुड मॉर्निंग, ये डिमांड जो ये ये जो डिमांड क्यों दी, मतलब ये ये अधिकार क्यों बनाए गए, हाँ नहीं, ये अधिकार क्यों बनाए गए, ये अधिकार इसलिए बनाए गए बच्चों की स्पेशल आवश्यकता को यानी कि डिमांड को पूरी करने के लिए, ठीक है। आप लिख दो, हाँ, बच्चों की स्पेशल आवश्यकताओं को, है ना, को पूरी करने के लिए के लिए क्या इन राइट्स का का निर्माण किया गया या बनाया गया है, यानी कि डेवलप किए गए, ठीक है। अगर उड़ीसा वालों को हिंदी में इन, हाँ राइट्स ऑफ, हाँ वो अलग अलग है। देखो ये ये जो राइट्स बनाए गए टेन राइट्स, है ना, कितने राइट्स, टेन राइट्स बनाए गए, इनको जो है बिल्कुल इनको किसके लिए बनाया गया, उनकी स्पेशल आवश्यकताओं को पूरी करने के लिए, बच्चों की स्पेशल आवश्यकता को पूरी करने के लिए इन राइट्स को बनाया गया, ठीक है। तो यहाँ पर।
ठीक है, तो स्पेशल राइट को पूरा, ये पूछा जा सकता है आपसे एग्जाम के अंदर कि इन राइट का क्यों बनाया गया, तो स्पेशल आवश्यकताओं को पूरी करने के लिए। ठीक है, नेक्स्ट यहाँ पर लिखना, इन राइट्स को, राइट्स को द्वितीय यानी सेकंड वर्ल्ड वार के बाद बनाया गया। कब बनाया गया इनको? द्वितीय, यानी कि कहने का मतलब यानी कि द्वितीय विश्व युद्ध के बाद, द्वितीय विश्व युद्ध के बाद में इन्हें बनाया गया, है ना। हिंदी में प्रॉब्लम आती है तो आप इंग्लिश में लिख सकते हैं ना। आ, मैंने कि यानी कि जो है these rights are develop for special जो है complete of special demand of the children. ठीक है, these rights are made after जो है सेकंड वर्ल्ड वार। ठीक है, these rights are made by after second world war. ठीक है, इन नाइनटी, इन ट्वेंटी नवंबर, है ना, ट्वेंटी नवंबर टू थाउजेंड, सॉरी ट्वेंटी नवंबर 1959। ठीक है, तो आप मतलब इसको आप हिंदी में, इंग्लिश में आप लोग लिख सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ठीक है, यदि आपको लोकल लैंग्वेज में समझ में आ रहा तो आप अपनी लोकल लैंग्वेज में भी आप लिख सकते हैं उसको। ठीक है, चलो अब बात करते हैं इन राइट्स के अंदर कौन कौन से राइट्स हैं। तो इन राइट्स की अगर बात करें तो इनके अंदर का जो सेकंड वर्ल्ड वार के बाद में यूनाइटेड नेशन के द्वारा कितने राइट्स बनाए गए, है ना, यानी कि टेन राइट्स बनाए गए। यहाँ पर लिख लेते हैं यूनाइटेड, यूनाइटेड नेशन के द्वारा कितने टेन राइट्स बनाए गए गए, है ना। कहने का मतलब United Nation, nation develop ten rights for children's, है ना। कि, किसके लिए बनाए गए? चिल्ड्रन के लिए टेन राइट्स बनाए गए। ठीक है, हाँ, अब टेन राइट्स की बात करें अपन तो यहाँ पहला राइट क्या है? पहला राइट की अगर बात करें तो पहला राइट है इनका, जो बच्चों का पहला राइट क्या है, देखो टेन राइट क्यों बनाए गए, क्योंकि देखो एक तो क्या है, सबसे पहला है राइट टू डेवलप एटमॉस्फेयर, है ना, और of affection and security protection against the forms of neglected cruelty और एक्सप्लोइटेशन एंड ट्रैफिक। कहने का मतलब ये है कि स्नेह, स्नेह, जो स्नेह वाले माहौल में, जैसे स्नेह वाले माहौल होता है उसके अंदर क्या करना, एक उसके अंदर जो है स्नेह, जैसे प्यार वाला माहौल में उसके अंदर जो है बड़ा होना, यानी क्या ना पालन पोषण होना प्यार वाले माहौल में। ऐसा नहीं कि जैसे आ, मम्मी माँ फादर दोनों लड़ रहे हैं, दोनों भग गए, है ना, माँ माँ बाप को तलाक दे के भग गई, बाप माँ को तलाक दे के भग गया। तो बच्चे को कहने का मतलब यह है, कहने का मतलब उसको पालन पोषण जो है उसका स्नेहपूर्ण माहौल के अंदर उसका पालन पोषण होने का जो अधिकार होना चाहिए। आजकल ऐसा ही होता है, क्या होता है, है ना, मम्मी बच्चों को छोड़ के किसी और के साथ भग जाती है, ठीक है, है ना, माँ किसी किसी और के साथ में भग जाती है। और बच्चों को अभी कई उदाहरण भी हुए हैं ऐसे, कई उदाहरण देखने को मिले कि बच्चों को छोड़ के भग गए, ठीक है। तो ये बच्चों को जो है, हाँ, कहने का मतलब एक तरह से स्नेहपूर्ण माहौल के अंदर उसको जो है, हाँ, जीना है। पापा भी भग जाते हैं, पापा भगते नहीं है, वो माँ को भगा देते हैं, ठीक है, हाँ हाँ, पापा भी भग जाते हैं, पापा भगते नहीं है, वो माँ को भगा देते हैं। तो ये कहने का मतलब उनका ऐसे में क्या होता है कि मतलब जो है बच्चों का जो है एक अधिकार होता है कि उनको मतलब एक स्नेहपूर्ण माहौल के अंदर उनको बिना उपेक्षा, बिना शोषणा जो है उनके अंदर विकास करना बिना शोषण, है ना, और उपेक्षा और यातायात का अधिकार, कहने का मतलब उनको उनको भी ट्रेवल कराना है, है ना, कहने का मतलब उनको भी जो है यातायात का अधिकार है। ऐसा नहीं है कि मतलब हाँ जैसे मम्मी जाती है मामा जी के यहाँ और कह देती है बेटा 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 बस में बैठकर, वो, वो बस में बैठने नहीं देते, बच्चों को नहीं बैठने देते हैं बस में, और बच्चों को यहीं घर पे छोड़ के चली गई। तो ऐसा नहीं है, बच्चों को भी क्या है, हाँ, माँ के साथ में जो है ट्रेवल करना, पापा के साथ में ट्रेवल करना, है ना, ट्रैफिक या यानी यातायात का सबका अधिकार है उसको। ऐसा नहीं कि बच्चे जो है एरोप्लेन में नहीं बैठ सकते हैं, कि बच्चे जो है बस में नहीं बैठ सकते, सब जगह बच्चे बैठ सकते हैं। कुछ ऐसी चीजें अलग होती है, लेकिन बच्चों के लिए यात्रा की बात करें अपन, यात्रा का अधिकार है, स्नेहपूर्ण माहौल के अंदर उनका विकास होना, है ना, हाँ ठीक है। एक तरह से बात करें अपन तो एटमॉस्फेयर, अफेक्शन और सिक्योरिटी वाले माहौल के अंदर उसको विकास होना। मैं हिंदी में लिखूंगा, इंग्लिश में भी लिख दूंगा मैं, ठीक है, यहाँ पे लिख लेते हैं, है ना, ने मैं हिंदी में लिखूंगा पहले, फिर बाद में इंग्लिश में लिख दूंगा। पूर्ण माहौल में क्या होना, स्नेहपूर्ण माहौल में विकास करने का अधिकार, है ना, है ना, सभी, है ना, जैसे कि कहने का मतलब जैसे कि जैसे सभी प्रकार की, जैसे कि और सभी प्रकार की की क्रूरता, क्रूरता है ना, सभी प्रकार की क्रूरता और है ना उपेक्षा एवं शोषण से, है ना, उपेक्षा, शोषण है ना और यातायात का, ठीक है, सभी प्रकार के यानी कि माहौल, माहौल में स्नेहपूर्ण माहौल में, स्नेहपूर्ण माहौल में विकास करने का अधिकार और सभी प्रकार की क्रूरता, उपेक्षा और यातनाओं के अधिकार, मतलब यातायात का अधिकार। ठीक है, समझ में आ गया, कहने का मतलब स्नेहपूर्ण माहौल के अंदर। ठीक है, मैं इसको इंग्लिश में लिख देता हूं, आपको इजी रहेगा, यानी कि right to develop, right to development meant in peaceful, peaceful environment without, है ना, विदाउट, ठीक है, विदाउट आ, मतलब आ, या आप लिख लो एनवायरनमेंट, लिखो एनवायरनमेंट एंड प्रोटेक्शन अगेंस्ट, ठीक है, अगेंस्ट क्या है, प्रोटेक्शन अगेंस्ट नेग्लेक्ट, है ना, अगेंस्ट, अगेंस्ट क्योरेटी, क्यूरियोसिटी, है ना, मतलब सॉरी क्यूरेली, क्यूरेलिटी, क्यूरेलिटी और जो है क्यूरेलिटी नेग्लेक्ट, नेग्लेक्ट है ना, क्यूरेलिटी नेग्लेक्ट, ठीक है, क्यूरेलिटी नेग्लेक्ट और एक्सप्लोइटेशन, है ना, एंड ट्रैफिक, ठीक है, ये हाँ हाँ क्यूरिलिटी। सर ये एग्जाम में तो आएगा तो लग जाएगा या नहीं, ये लैंग्वेज आएगा, ठीक है सर, ये एग्जाम में तो हाँ बिल्कुल एग्जाम में तो हाँ सर एग्जाम में आएगा तो पता लग जाएगा ना, यही लैंग्वेज आएगा, बिल्कुल यही ये लैंग्वेज आएगा एग्जाम के अंदर। Right to development of peaceful environment, protection against जो है क्यूरेट जो है ठीक, और neglect and expectation of the traffic. Sir बोल, बोलते थे बिहार वालों का थ्योरी कराएँगे, ये बिहार वालों का ही तो है, कहाँ कि, किनका है ये, किनका है आपका सिलेबस में देखो ना आप, आपका सिलेबस के अंदर आप सिलेबस नहीं पढ़ा क्या आपने? सिलेबस के अंदर है कि नहीं? सिलेबस के अंदर देखो rights of children लिखे होंगे, है ना, आपके सिलेबस के अंदर देखो rights of children लिखे होंगे, आप एक बार सिलेबस तो उठा के देखो, है ना, आपका सिलेबस के अंदर जो है rights of children लिखे हैं। मैं सिलेबस भी लेके आया हूँ, सिलेबस नीचे रह गया शायद, यहीं पे रखा सिलेबस, है ना। सिलेबस में देखना आप, आपका जो सिलेबस है ना उसमें rights of children है, चिल्ड्रन वाले पार्ट के अंदर क्या है, rights of children है, आप देखना, ठीक है। हाँ आप नोट्स बनाओ। हाँ एएनएम का सिलेबस नहीं है उसमें, बिहार का जो सिलेबस है ना, बिहार का, बिहार एएनएम का जो सिलेबस है उसके अंदर rights of children है, ठीक है। मैं अभी आपको दिखा दूँगा, आपको अभी जब क्लास खत्म होगी तो उसके बाद में मैं आपको दिखा दूँगा मैं, ठीक है। आरती आप नोट्स बनाओ इस चीजों का, इंग्लिश में नहीं समझ में आ रहा तो हिंदी में बनाओ आप, है ना, अगर इंग्लिश में समझ में नहीं आ रहा तो हिंदी में बनाओ, ठीक है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं अपन यहाँ पर, समझ में आ गया? कहने का मतलब उसको जो है स्नेहपूर्ण माहौल में अंदर जीने का उसको अधिकार है, यानी कि उसका विकास होने का अधिकार है, ठीक है। हाँ अब बार बार मैं बिहार तो नहीं बोलूँगा उसके अंदर, आप देख लीजिए सारे आपके अंदर है सिलेबस के अंदर, मैं आपको सिलेबस भी आपको बता दूँगा मैं, ठीक है। तो ये हो गया। नेक्स्ट, नेक्स्ट बात कर लेते हैं दूसरे राइट की अगर बात करें अपन, तो यानी कि सामाजिक लाभ लेने का अधिकार, यानी कि बेनिफिट ऑफ सोशल जो है, सो, जो है सोशल सिक्योरिटी, सामाजिक जो है सामाजिक का लाभ लेने का अधिकार। नेक्स्ट बात कर लेते हैं सामाजिक का लाभ लेने का अधिकार, है ना, बेनिफिट, है ना, बेनिफिट, है ना, benefit of social security, benefit of, of social सिक्योरिटी है ना। इसके अंदर क्या क्या है, जैसे कि जिसके अंदर क्या क्या हो सकता है, जैसे कि न्यूट्रिशन हो गया, पोषण हो गया, पोषण यानी कि ब्रैकेट में न्यूट्रिशन है ना, न्यूट्रिशन हो गया। इसके अलावा है ना, यानी कि इसके अलावा जो है जैसे कि नर्सिंग यानी कि देखभाल, नर्सिंग एंड मेडिकल, एक तरह से बा, बात करें चिकित्सा देखभाल एंड मेडिकल है ना, यानी क्या नाम है चिकित्सा, पालन पोषण और चिकित्सा है ना। यहाँ पर बात करें अपन चिकित्सा देखभाल, देखभाल, ठीक है, हाँ, मेडिकल हेल्थ मॉर्निंग क्या हो गया, हाँ आरती आपको मिला है आपके सिलेबस में है ना, आपको सिलेबस में मिला है क्या? हाँ आरती आप सिलेबस उठा के देखना, आपका सिलेबस जो है ओबीजी के जो मोस्ट बनाए हैं ओबीजी का, उसका ऑब्जेक्टिव भी करवा दीजिए। ऑब्जेक्टिव तो नोट्स, आप नोट्स बनाओ आरती, आप जो है ना नोट्स नहीं बना रहे, जो चीजें हम बोल रहे हैं वैसे करो आप लोग, नहीं तो फिर आपको बाद में एग्जाम के समय में दिक्कत आएगी। ये आपके टॉपिक्स हैं और नोट्स बनाओ आप, और एक उसके अंदर एक पूरी एक बुक है, ऑब्जेक्टिव के भी पूरे क्वेश्चंस हो रखे हैं, उसको भी आप करिए है ना, और एक उसको डाउनलोड कर लीजिए, शॉर्ट नोट्स को आप लोग जो डाउनलोड कर लीजिए, और ये जो नोट्स बना रहे हैं इनको नोट्स को लिखिए, ठीक है। अगर मान लो इनको नहीं लिखोगे तो फिर बाद में आपको दिक्कत आएगी, ठीक है। सामाजिक का लाभ लेने का अधिकार, कहने का मतलब समाज के अंदर जो किस प्रकार का, जैसे पोषण हो गया है ना, मेडिकल हो गया, चिकित्सा देखभाल हो गया है ना, जैसे समाज के अंदर इनका लाभ लेने का अधिकार है किसका, बच्चों को, जैसे पोषण हो गया, सिक्योरिटी हो गया, मेडिकल देखभाल हो गया, चिकित्सा हो गया, ठीक है। हाँ राजस्थान में भी आ सकते हैं, तो कोई ऐसा कोई नहीं है क्योंकि ये तो एक कॉमन है, ठीक है, हाँ बिल्कुल। तो ये सामाजिक का जो है लाभ लेने का अधिकार, यानी कि benefit of the social security, ठीक है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं अपन यहाँ पर, नेक्स्ट है वो है, यहाँ पर अगर बात करें अपन तो नेक्स्ट है right to name name and nationality, यानी कि यानी कि कहने का मतलब यानी कि नाम और राष्ट्रीयता का अधिकार। नेक्स्ट बात कर लेते हैं अपन नाम और राष्ट्रीयता का अधिकार, नाम और राष्ट्रीयता का का, का अधिकार, है ना, name, name and nationality, right to name, right to name and nationality, right to name and nationality. देखो हाँ मैं आपको इसका, इसका पहले वाला समझाता हूं। Benefit of social security and पोषण एंड नर्सिंग मेडिकल एजुकेशन। कहने का मतलब यह है, कहने का मतलब कोई बच्चा यदि समाज में या पैदा हो गया है तो उसको बच्चा अगर है तो उसको क्या है, उसको पोषण मिलना चाहिए। ऐसा नहीं कि उसको खाना नहीं मिल रहा है, उसको प्रॉपर उसको न्यूट्रिशन मिलना चाहिए। इसलिए सरकार ने बहुत सारी स्कीम को भी चलाया गया है, जैसे कि, जैसे कौन कौन सी स्कीम है, जैसे आईसीडीएस के अंतर्गत जो स्कीम है उनको चलाया गया। इसके अलावा मेडिकल यानी कि कहने का मतलब नर्सिंग एंड मेडिकल चिकित्सा देखभाल, जैसे कि हाँ माल न्यूट्रिशन की स्कीम को चलाया गया, ठीक है। अगर मान लो कोई बच्चा है, गुड मॉर्निंग, अगर कोई बच्चा है तो उसको मान लो हॉस्पिटल के अंदर जाना जाता है दिखाने के लिए, तो उसको दिखाने के लिए वहां पर क्या है, चिकित्सा देखभाल की उसको अधिकार है। ऐसा नहीं कि कोई ये बोल दे कि तो बच्चा मैं ट्रीटमेंट नहीं करूंगा, इसका बच्चे का हम ट्रीटमेंट नहीं करेंगे, ऐसा नहीं बोल सकते। उसको एक अधिकार है सामाजिक जो भी लाभ है, सोशल सिक्योरिटी के जो भी लाभ है उनको लेने का। इसके अलावा name ऑफ राष्ट्रीयता का अधिकार, name का यानी कि उसका नाम होना चाहिए, नामकरण होना चाहिए, और उसकी राष्ट्रीयता, राष्ट्रीय जैसे कि बच्चे का भी राष्ट्रीयता, जैसे मान लो कोई ऐसा नहीं है, जैसे मान लो हमारे यहाँ का कोई बच्चा अमेरिका में चला गया तो उसको ये बोलने का अधिकार है कि वहां की जो वहां का अगर रहने लग गया तो वहां पर बच्चा है तो जितना भी उसका जो भी वहां का नियम है उसके अनुसार उसको वहां की राष्ट्रीयता का अधिकार है, ठीक है। या फिर India में रह रहा है तो India की जो राष्ट्रीयता है उसका अधिकार है, कहना मतलब उसका जो है यानी कि नेशनलिटी का वो अधिकार है उसका, ठीक है। हाँ बच्चे नहीं समझ जाना उनके, है ना, ठीक है। चलो तो ये उसका अधिकार हो गया। नेक्स्ट बात करें अपन, नेक्स्ट है, नेक्स्ट है वो यानी कि नेक्स्ट नेक्स्ट है इसका जो है निःशुल्क जो शिक्षा का अधिकार, यानी कहने का मतलब फ्री फ्रॉम एजुकेशन, निःशुल्क निःशुल्क शिक्षा का अधिकार, शिक्षा का अधिकार है ना, free education, right for free education, यहां पर लिख सकते हैं right for free education, for free education.
है ना, यानी कि फ्री एजुकेशन का राइट है, ठीक है, बच्चों का निःशुल्क शिक्षा का अधिकार। लेकिन आज के जमाने में तो क्या होता है, बच्चों को जैसे ही अपन जो है कहाँ लेके जाते हैं, अपन कहाँ लेके जाते हैं, स्कूल में, तो स्कूल वाले कहते हैं इसकी एक लाख रुपए फीस लगेगी, है ना, इस बच्चे की एक लाख रुपए फीस लगेगी भाई एक महीने की, पहले तो एडमिशन नहीं लेते हैं। लेकिन ये निःशुल्क शिक्षा का अधिकार है, बच्चों को बिना पैसों में शिक्षा मिलना चाहिए, इसलिए गवर्नमेंट क्या करती है, गवर्नमेंट ने गवर्नमेंट के स्कूल खोल रखे हैं। आजकल प्राइवेट स्कूल में अगर आप लेके चले गए बच्चे को तो वहां पर एक लाख फीस तक लेते हैं बच्चों को, पता नहीं एक लाख की फीस लेके क्या डॉक्टर बना देते हैं, पता नहीं जाने क्या बना देते हैं वो, है ना। मैंने देखा है हमारे यहाँ हमारे फ्रेंड है, उनकी लड़की एक स्कूल में पढ़ती है, यहाँ पर पास में एक स्कूल है, उसकी जो फीस है एक लाख रुपए फीस है उसकी, है ना, उसकी एक उसकी फीस है एक लाख रुपए। और ब-, बच्ची कौन से स्कूल में पढ़ती है, वो पढ़ती है, आ, जो क-, क्लास थर्ड में पढ़ती है, क्लास थर्ड में उसकी एक लाख रुपए फीस है। अब एक लाख रुपए में पता नहीं उसको क्या बना देंगे, है ना। हम तो सरकारी स्कूल में पढ़े हुए हैं और आज जो है, हाँ, कहने का मतलब सरकारी स्कूल में शिक्षा ली है हमने, और आज देख लो आप कितने सक्सेस हो चुके हैं, ठीक है। तो ऐसा कुछ भी नहीं है, लेकिन यहाँ पर इसीलिए जो है, हाँ, हाँ, उसको पढ़ने पढ़ने में कर देंगे और पढ़ पढ़ के क्या कर देंगे, उसको सारे खेल सब कुछ भूल जाएगा वो, हाँ, ठीक है। तो यहाँ पर है निःशुल्क शिक्षा का अधिकार, कहने का मतलब फ्री में शिक्षा देना चाहिए। इसके लिए भारत सरकार ने क्या है या, अ, राज्य सरकारों ने, इन्होंने क्या कर रखे हैं, स्कूल खोल रखे हैं, सरकारी स्कूल, वहां पर कोई फीस नहीं लगती है, ठीक है। चलो नेक्स्ट बात कर लेते हैं अपन यहाँ पर राइट ऑफ शिक्षा का अधिकार हो गया। इसके अलावा जो है बात कर लेते हैं यहाँ पर, इसके बा-, अलावा है, है ना, खेल और मनोरंजन का पूर्ण अधिकार, राइट फॉर प्ले एंड, अ, जो है राइट फॉर, अ, जो है फुल अपॉर्चुनिटी फॉर प्ले, ठीक है, हाँ बिल्कुल राइट फॉर प्ले। नेक्स्ट बात है पांचवा, राइट फॉर, यहाँ पर लिखो खेल, खेल और मनोरंजन का पूर्ण अधिकार, खेल और मनोरंजन का पूर्ण अधिकार, है ना। कहने का मतलब right for play and recreation, right for play and recreation, है ना, रिक्रिएशन।
ठीक है, एंड रिक्रिएशन। जैसे भाई जिसको हिंदी समझ में आ रही है वो हिंदी में लिखना, जिसको इंग्लिश समझ में आ रही है वो इंग्लिश में लिखना, ठीक है। ऐसा नहीं कि सब लोग हिंदी में लिखो आप, है ना, जिसको हिंदी समझ में आ रही है वो हिंदी में लिखना, और जिसको हिंदी समझ में आ रही है, इंग्लिश से समझ में आ रही है उसको इंग्लिश में लिखना। ऐसा नहीं कि आप दोनों सभी सारी चीजें एक में लिख लो, ठीक है। खेलो, खेल और मनोरंजन का अधिकार। खेल और मनोरंजन का मतलब, कहने का मतलब बच्चों को खेलने का अधिकार है। इसका मतलब ये नहीं कोई बच्चा खेल रहा है तो मम्मी ने दो चांटे लगाए अंदर उठा के लेके आ गए बच्चों को, बेचारों को, या बच्चा खेल रहा है तो मम्मी उसको घीस के अंदर लेके आ गई, दिन भर खेलता रहता है खेलता रहता है, है ना। यानी कि कहने का मतलब उसको जो है खेल के उसको पकड़ के लेके आ गई, घीस के लेके आ गई। तो बच्चा कई बार क्या है घीस के लेके आ जाता है, बच्चा रोता रहता है। तो कहने का मतलब ये उसका जो है अधिकार है, उसको राइट टू प्ले है, वो खेलने का उसको अधिकार है, है ना। नेक्स्ट बात कर लेते हैं अपन यहाँ पर। नेक्स्ट है यहाँ पर जो है, यहाँ पर है आ, विशेष उपचार शिक्षा का अधिकार। यहाँ पर लिख लेते हैं विषय विशेष, यहाँ पर लिख लेते यदि विकलांग है तो यहाँ पर लिख लेते हैं यदि विकलांग है तो विशेष, है ना, विशेष शिक्षा, शिक्षा का अधिकार, है ना। यानी क्या नाम है, इफ हैंडीकेप, हैंडीकैप, है ना, right for special treatment education, है ना, ठीक है, एजुकेशन, समझ में आ गया। कहने का मतलब यहां पर यह है, यदि कोई बच्चा है, सिगमंड फ्रायड ने बताया था, बताया नहीं, मिलकर सब करो, हाँ ठीक है। बचपन में मेरा अधिकार घर वाले छीन लिए थे, घसीट के घर ले आते थे। हाँ, बचपन में आपका अधिकार छीन लिया ना, जो घसीट के लेके आते थे, ठीक है। हाँ, तो यदि, यदि विकलांग है तो किसका, ज्योत्सना रानी का जो है अधिकार छीन लिया। यदि बच्चे विकलांग है तो उनको क्या है, स्पेशल शिक्षा का अधिकार। स्पेशल शिक्षा का अधिकार मतलब कैसे, जैसे कोई बच्चा है मान लो फिजिकली हैंडीकैप्ड है, तो वो मान लो क्लास के अंदर पढ़ रहा है, तो इसका मतलब ये नहीं कि उसको नेग्लेक्ट कर दो, ठीक है, उसको स्पेशल, उसको और स्पेशल ध्यान देना है कि बेटा आप ऐसे पढ़ो, उसको और मोटिवेट करना। या फिर आपने देखा होगा कि कोई कई बच्चे को दिखता नहीं है, लेकिन उनके लिए एक अलग ही लिपि चलती है जिसे ब्रेल लिपि कहते हैं अपन, है ना, दिखता नहीं उनके लिए अलग ही लिपि चलती है। तो कहने का मतलब ये है कि यदि कोई हैंडीकैप्ड है तो उस एक, एक उसको एक विशेष अधिकार है, उसको एक विशेष ट्रीटमेंट यानी कि स्पेशल एजुकेशन यानी कि उसको जो है अपॉर्चुनिटी देने का उसको देना चाहिए, उसको स्पेशल अपॉर्चुनिटी देना चाहिए उसको, तो ये भी एक अधिकार है, ठीक है। हाँ चलो नेक्स्ट बात कर लेते हैं अपन। नेक्स्ट है यहाँ पर आपदा में, है ना, कहने का मतलब यहाँ पर नेक्स्ट है, ठीक है, किस किस स्पेशल एजुकेशन फॉर हाँ हैंडीकैप्ड के लिए, है ना। मेरा मेरा तो बचपन का अधिकार नहीं छिना, मैं तो बचपन में खूब खेला, है ना, और वो भी धूल में खेला, धूल जानते हो, धूल मिट्टी, मिट्टी में खेला, ठीक है, और रेत में खेला, तो इसलिए क्या है, हाँ डिजास्टर। नेक्स्ट क्या है, डिजास्टर, आपदा में प्रथम सुरक्षा प्राप्त करने का अधिकार। नेक्स्ट लिख लेते हैं अपन, आपदा में प्रथम सुरक्षा पाने का अधिकार, ठीक है, first priority in disaster, first है ना, फर्स्ट प्रायोरिटी इन डिजास्टर, ठीक है, first priority in a disaster, priority in disaster, ठीक है, समझ में आ गया। ये कहने का मतलब सपोज करो, हाँ मैं तो खेलने कभी नहीं गई, हाँ हाँ तो आपका ही अधिकार छिन गया मतलब, ठीक है। आपदा में प्रथम सुरक्षा, आपदा में प्रथम सुरक्षा का मतलब क्या होता है, कहने का मतलब जैसे मान लो कहीं में जैसे बाढ़ आ गई या भूकंप आ गया, तो सबसे पहले बच्चों को बचाना है। जैसे बाढ़ आ गई, भूकंप आ गई, तो सबसे पहले किसको बचाना है, बच्चों को बचाना है। ऐसा नहीं कि जिसे जिसके पचास साल बच्चा इधर रो रहा है बेचारा, और उधर क्या है किसी की साठ साल उम्र है, उसको उठा के लेके आ रहे हैं और बच्चे को वहीं पे छोड़ दिया, तो ऐसा नहीं करना है। आपदा की ऐसी स्थिति के अंदर, ऐसी स्थिति के अंदर बच्चों को हमें क्या करना है, सबसे पहले उनको बचाना है, यानी कि फर्स्ट प्रायोरिटी उनको देना है, ठीक है। चलो नेक्स्ट बात कर लेते हैं अपन यहाँ पर। नेक्स्ट है वो है कौन सा है, नेक्स्ट है वो है आ, मतलब यानी कि कहने का मतलब जैसे कि अगर बात करें अपन, यानी कि नेक्स्ट जो है वो है, है ना, यानी कि व्यक्तियों के मित्रवत धारणा के साथ आने का अधिकार, right to broadly spirit friendship with the amongst people. यानी कि अगर बात करें अपन तो यहाँ पर अगर बात करें अपन तो यानी कि एक तरह से जो समाज की उपयोगिता सदस्य बनने के लिए स्वतंत्रता व सम्मान सहित विकास करने का अधिकार। यहाँ पर अपन लिख लेते हैं, मैं हिंदी में लिखा देता हूँ समाज के साथ में, यहाँ पर फिर इंग्लिश में लिखा दूंगा मैं, समाज है ना, समाज में उपयोगी बनने या उपयोगी या ब, उप, समाज में या सदस्य है ना बनने बनने के है ना के लिए स्वतंत्र है ना, स्वतंत्र व सम्मान सहित, व सम्मान सहित विकास करने का अधिकार, करने का अधिकार, अधिकार। दिख तो रहा ना आप लोगों को, है ना, है ना, यूजफुल मैनर, हाँ यूजफुल मैनर मैं इंग्लिश में लिखा देता हूँ आपको, ये नहीं दिख रहा है तो मैं इसको थोड़ा सा आपको जो है यहाँ पर दिखने लगेगा, मैं इसको, हाँ, बनने का अधिकार है ना, कहता समाज में उपयोगी सदस्य बनने के लिए स्वतंत्र व सम्मान सहित विकास, विकास के लिए स्वतंत्र सम्मान, यानी कि मतलब समाज में उपयोगी सदस्य बनने के लिए स्वतंत्र व सम्मान सहित विकास करने का अधिकार, ठीक है, हाँ, यानी कि यहाँ पर बात करें अपन तो क्या है यहाँ पर, अगर बात करें अपन तो ये है, है ना, समाज में उपयोगी, यानी कि कहना मतलब यूजफुल सोसाइटी मेंबर बनने के लिए उसको क्या है, हेल्थी मैनर में क्या है, फ्रीडम ऑफ डिग्निटी, यानी कहने का मतलब यहाँ पर बात करें अपन तो यहाँ पर बात करें अपन इसमें समाज में उपयोगी, ठीक है, इसमें लिख लेते अपन राइट टू बी, है ना, यहाँ पर लिख लो आप राइट टू बी लर्न, ठीक है, a useful, useful society, society member, member and develop, and develop healthy manner, healthy manner and condition of freedom, condition of freedom, Condition of freedom and dignity, ठीक है, समझ में आ गया। यानी कहने का मतलब एक तरह से जो है उपयोगी सदस्य बनने के लिए क्या है, बिल्कुल है ना। देखो इसको मैं बताऊं आप लोगों को, right to learn useful society member. Useful society member का मतलब क्या है, जैसे मान लो मैं आपको बताता हूं, जैसे क्या होता है कभी कभी क्या है, हाँ डिग्निटी मिलना चाहिए, एक तरह से उसको डिग्निटी मिलना चाहिए। कई बार क्या होता है, आ, जैसे मान लो आ, जैसे मान लो जो बच्चे हैं बचपन में उनकी शादी कर देते हैं, क्या कर देते हैं, बचपन में उनकी शादी कर देते हैं, तो बचपन में उनकी शादी नहीं करना है। एक तरह से हम क्या कहें, सदस्य, समाज का उपयोगी सदस्य का मतलब क्या होता है, जैसे कि समाज का उपयोगी सदस्य का मतलब क्या होता है, जैसे मान लो फादर का रोल न बना, मदर का रोल बना, भाई का रोल नहीं बना, तो कहने का मतलब उनका भी राइट है, ऐसा नहीं कि जबरदस्ती उसकी शादी कर दी, बाल विवाह कर दिया उसका, है ना, कम उम्र में उसका विवाह कर दिया, तो ये भी उसका एक राइट है, उपयोग जो ही स्वतंत्रता का अधिकार है, है ना, यानी जबरदस्ती उसकी शादी नहीं कर सकते आप, ठीक है। तो एक तरह से यानी कम उम्र में इसकी शादी नहीं कर सकते, ठीक है, तो ये उसका एक अधिकार है, है ना। हाँ, जैसे बच्चों का एक अधिकार है कि बच्चों को जो है जबरदस्ती उनकी जो है शादी नहीं कर सकते आप, ये ऐसे नहीं कि जब कम उम्र में उनकी शादी कर दी, ठीक है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं अपन यहाँ पर, है ना, लोगों की सार्वभौमिक भाईचारे के समझने की भावनाओं में पले बड़े होने का अधिकार। नेक्स्ट बात कर लेते हैं अपन, हो गया अपना। नेक्स्ट है, कहने का मतलब यानी कि एक तरह से एक तरह से लोगों में भाईचारे के भावना के साथ में पले बड़े होने का अधिकार, ठीक है। हाँ, इग्नोर नहीं करते हैं बिल्कुल, ठीक है। हाँ, या बिल्कुल राइट टू यूनिवर्सल ब्रदरहुड, बिल्कुल, है ना, यानी कि कहना मतलब राइट टू, यहाँ पर लिखना चाहो तो right to universal brotherhood hood, ठीक है। कहने का मतलब लोगों में सार्वभौमिक भाईचारा को समझने और भावना में पले बड़े होने का अधिकार। यहाँ पे लिख लो आप, लोगों लोगों में सार्वभौमिक, है ना, सार्वभौमिक सार्वभौमिक भाईचारा, सार्वभौमिक भाईचारे को समझने एवं, है ना, है ना, समझने एवं उसमें पले बड़े होने का अधिकार, ठीक है, पले बड़े होने का अधिकार, ठीक है। जैसे कि मान लो, हाँ बिल्कुल, उसमें जो है पड़े पले बड़े होने का अधिकार, है ना, जैसे कि व्यक्तियों की सौहार्दपूर्ण, यानी कि एक, एक तरह से मतलब जो है, हाँ, व्यक्तियों में भाईचारा धारणा के अपने बराबर लाने का अधिकार, कहने का मतलब ये है, है ना, राइट टू यूनिवर्सल ब्रदरहुड, कहने का मतलब एक तरह से बिल्कुल, है ना, बिल्कुल अंडरस्टैंडिंग करना, टॉलरेंसशिप करना, हाँ, जो फ्रेंडशिप होना, ठीक है, जैसे कि अंडरस्टैंडिंग, टॉलरेंसशिप, है ना, फ्रेंडशिप, पीस, है ना, हाँ बिल्कुल, अंडरस्टैंडिंग करना, जैसे कि अंडरस्टैंडिंग, टॉलरेंस, टॉलरेंस हो गया, है ना, फ्रेंडशिप हो गया, फ्रेंडशिप, है ना, अन-, जो फ्रेंडशिप हो गया, ठीक है, ये हो गया, है ना, पीस, शांति, है ना, इनको, ठीक है, तो ये जो है इनको अंडरस्टैंड करने का जो उसको अधिकार है। नेक्स्ट है, ये जितने भी राइट्स हैं, नेक्स्ट है टेंथ राइट की अगर बात करें, दसवें राइट की, तो ये जितने भी राइट्स हैं, जितने भी ऊपर जितने भी राइट्स दिए गए, सभी राइट्स का एंजॉय करना किसी भी रेस, कलर, है ना, और रेस, कलर, सोसाइटी, नेशनलिटी, है ना, इन सब की भावना पे जितने भी राइट्स हैं, यानी कहने मतलब एंजॉय, एंजॉय ऑल राइट्स, है ना, सभी राइट्स का आनंद लेना, सभी अधिकारों का आनंद लेना, लेना बिना किसी, किसी भेदभाव, डिस्क्रिमिनेशन नेशन के, जैसे कौन कौन सा है, रेस यानी जाति, है ना, जाति, नेशनलिटी लिटी यानी राष्ट्रीयता, है ना, सोसाइटी सामाजिक, समाज, है ना, इसके अलावा क्या है, कलर, रंग, ठीक है, इसके अलावा सेक्स यानी कि लिंग, के, ठीक है, आनंद लेना, ठीक है, समझ में आ गया। इसका मतलब एक तरह से इन सभी भेदभाव के बिना भेदभाव के एक तरह से क्या है, आनंद लेना। देखो मेरी बात सुनो, क्या होता है, हाँ रेशियल, ठीक है, समझ में आ गया क्या हो गया। जैसे मान लो आप सपोज करो कि जैसे मान लो आप जो है पढ़ने जा रहे हैं, तो माँ बाप क्या करते हैं कि लड़कियों को नहीं पढ़ाते हैं। क्या नहीं पढ़ाते हैं, जो लड़की चिल्ड्रन होती है ना, यानी गर्ल्स बेबी, गर्ल्स चिल्ड्रन, तो उनको नहीं पढ़ाते हैं। तो उनका राइट है उनको पढ़ाने का, ये जितने भी राइट्स है ये किसी भी, है ना, जैसे सेक्स यानी कि लिंग, है ना, जैसे कि महिला और जैसे लड़का और लड़की में अंदर भेदभाव रखना, ठीक है। इसके अलावा रेश, जैसे मान लो कोई छोटी जाति का है, है ना, कोई बड़ी जाति का है, तो जहां पर बड़ी जाति वाले पढ़ते हैं वहां पर उनको नहीं पढ़ने देते हैं। मतलब कहने का मतलब है ये जो राइट्स हैं, ठीक है, तो ये जितने भी राइट्स हैं उनके बीच जो है नेशनलिटी, जैसे कि नेशनलिटी के मतलब जो है, हाँ, तो नेशनलिटी का राइट है ना, बिना भेदभाव के, समाज के, ठीक है, कलर के, ऐसा है नहीं कि कोई गोरा है कोई काला है, है ना। क्लास रुक गया क्या? अब क्लास चल रहा है कि नहीं चल रहा है? हाँ ठीक है। ऐसे अपन जो है उसको जो है जैसे कलर, कोई काल, जो कोई काला है, किसी का का, काला कलर है, और कोई जो है कोई स्मार्ट लोगों के अंदर बीच में बैठ रहा है तो उसके साथ में भेदभाव नहीं करना है, ठीक है। तो कहने का मतलब ये हमें जो है राइट्स रखना है, ठीक है। तो अब मैं यहाँ पर ये सारे राइट्स मैं कुछ क्वेश्चंस पूछ लेता हूँ आप लोगों से, क्वेश्चन मैं पूछता हूँ आपको, क्वेश्चन आप लोगों को बताना है, ठीक है। Question, all are rights of children except, है ना, सभी बच्चों के अधिकार हैं सिवाय, ठीक है। ऑप्शन ए निःशुल्क शिक्षा यानी फ्री एजुकेशन, एजुकेशन बी, नेक्स्ट है राइट टू प्ले, खेल कूद का अधिकार, सी राइट टू स्मोकिंग, धूम धूम्र धूम्रपान का अधिकार। जी। नेक्स्ट यहाँ पर स्पेसिफिक यानी कि विकलांग बच्चे को स्पेसिफिक एजुकेशन का अधिकार। यहाँ पर बताओ इसका सही आंसर क्या है, है ना? यहाँ पर सही आंसर क्या होगा? बिल्कुल, है ना, राइट टू स्मोकिंग, ये इसका इसका अधिकार नहीं है। क्या नहीं है? इसका अधिकार नहीं है। राइट फॉर स्मोकिंग इसका अधिकार नहीं है। ठीक है, नेक्स्ट बात कर लेते हैं अपन, यहाँ पर इसका जो है अधिकार नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन मैं आपसे पूछता हूँ, है ना, question number rights of children provide अधिकार हैं। Beat to children's for play, है ना, कहने का मतलब खेल के लिए बच्चों को पीटना भी। बच्चा पढ़ने नहीं पढ़ने नहीं जाने पर पीटना हाँ है ना, beat to children if not going to school, ठीक है। नेक्स्ट, स्कूल के खेलों में बच्चे की पूर्ण भागीदारी निभाना, दारी निभाना, निभाना, है ना, क्वालिटी स्कूल प्ले बच्चे को मनोरंजन के लिए, है ना, जबरदस्ती टीवी दिखाना खाना, बताओ, है ना। कहने का मतलब rights of children provide, है ना, खेल के लिए बच्चों को पीटना, बच्चों को पढ़ने नहीं जाने पर पीटना, स्कूल में खेलों में बच्चों को पूर्ण भागीदारी निभाना, है ना, बच्चों को मनोरंजन के लिए क्या है, बच्चों में मनोरंजन के लिए क्या करना है, बच्चों में मनोरंजन के लिए क्या करना है, बच्चों में मनोरंजन के लिए जबरदस्ती टीवी दिखाना। तो यहाँ पर सही आंसर क्या होगा? वाह, हाँ, यहाँ पर सही आंसर क्या होगा भाई, यहाँ पर सही आंसर क्या है? हाँ, तो ऐसे क्वेश्चन आते हैं, आप सोच रहे होंगे राइट टू राइट क्वेश्चन आ जाता है, ऐसे नहीं आता है, है ना, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन एग्जाम के अंदर आते हैं, है ना, फिर अपन सोचते हैं कि यार हमने तो सारे राइट पढ़ लिए और राइट पढ़ लिए, लेकिन ये तो पता नहीं क्वेश्चन में क्या पूछा है, है ना। तो इस प्रकार से क्वेश्चंस आते हैं। तो यहाँ पर क्या है, बच्चों क्या हो गया, हाँ, तो यहाँ पर सही है, स्कूल के खेलों में बच्चों की पूर्ण भागीदारी निभाना, equality in the school play. हाँ, तो ऐसे क्वेश्चन आते हैं, बच्चों को मनोरंजन के लिए जबरदस्ती टीवी दिखाना, तो ये तो हो नहीं सकता है, ठीक है, जबकि ये बाकी राइट्स है, बाकी सब क्या है, जो है राइट्स है, ठीक है, राइट्स है, लेकिन फिर भी अपन क्या है, हाँ, तो यहाँ पर सही आंसर क्या होगा अपना, यहाँ पर, यहाँ पे सही आंसर है वो अपना यहाँ पर बी वाला, सॉरी सी वाला यहाँ पर सही आंसर है, ठीक है। समझ में आ गया ना आप लोगों को? ऐसे क्वेश्चंस अक्सर एग्जाम के अंदर आते हैं, है ना। राइट्स तो अपन ने पढ़ लिए, लेकिन जो है क्वेश्चंस इस प्रकार से बनते हैं, समझ में आ गया। चलो अब नेक्स्ट क्लास कल पढ़ेंगे अपन, शाम को पढ़ेंगे नेक्स्ट क्लास या पर कल पढ़ेंगे, ठीक है। चलो।